Hello everyone, welcome back to my channel और आज हम पढ़ने वाले हैं GST सबसे पहले हम GST के फुल फॉर्म देख लेते हैं That is Goods and Services Tax GST stands for Goods and Services Tax नाम से ही clear हो गया है कि Goods और Services पर ये Tax अप्लाई होते हैं ठीक है, जो हमारा GST है वो एक Indirect Tax है Direct Tax निया है, ये हमारा Indirect Tax है ये हमें Direct Government को नहीं दिन होती है ये Indirectly Government के पास जाता है GST Act जो है Parliament में 29th March 2017 को पास हो गया था बट ये existence में कब आया था, ये लागू कब हुआ था अन 1st July 2017 GST के आने के बाद जितने भी पहले Indirect Tax थे हमारे वो सारे हटा दिये गया अब सिर्फ एक Indirect Tax पूरी कंट्री में वो है GST GST के आने के बाद जितने भी पहले Indirect Tax थे वो सारे हटा दिये गए है अब हमारी कंट्री में क्या है सिर्फ डारेक टेक्स है जो Income Tax होता है और एक Indirect Tax है जो हमारा GST होता है इसके अलावा कोई भी टेक्स नहीं है पहले बहुत सारे टेक्स होने की वज़ेसे कंट्रीक्स थे अब वो कंट्रीक्स नहीं है आप स्विफ हमें GST पे करना होते है इसके बारे में फॉर्दर इंफॉर्मेशन हम हमारी नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे थाइंक यू वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सस्क्राइब करना ना भूले